Hello guys, welcome back to Meher classes Rajura. जैसे कि आप जानते हो MHTCET 2023 का grievance candidate response and answer key का जो वेबसाइट है वो कल स्टार्ट हुआ था, लेकिन बार बार वो वेबसाइट क्रैश हो जा रहा था, तो शायद वो रात में री, फिर से रीस्टार्ट हो चुका है। तो इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से आपको अपने जो Answer key है उसको चेक करना है, क्या आपने उसको कौन सा क्वेश्चन आपने करेक्ट तरीके से सॉल्व किया है, अगर किसी क्वेश्चन पे आपको ऑब्जेक्शन है तो किस तरीके से वो ऑब्जेक्शन राइज करना है। तो पूरा प्रोसेस जो होने वाला है वो इस वीडियो के अंदर हम लोग देखने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं guys, till the end video को देखिए और अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते होंगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। स्टार्ट करते हैं गाइज। सबसे पहले आपको क्या करना है कि MHTCET का जो वेबसाइट है वहाँ जाना है। सिंपल आपको गूगल में लिखना है MHTCET cell, ठीक है। तो वहाँ पे CET cell का ये वाला जो वेबसाइट है वो स्टार्ट हो जाएगा, वहाँ पे जाना है। उसके बाद CET click here to CET portal, that is सबसे ऊपर वाला टैब, एग्जामिनेशन वाला, एडमिशन वाला नहीं करना है क्योंकि फिलहाल एडमिशन स्टार्ट नहीं हुए, तो एग्जामिनेशन में जाना है, ठीक है। एग्जामिनेशन में जाने के बाद आपके लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ अंडर ग्रेजुएट कोर्स करके आएगा, वहाँ आपको जाना है और MHTCET 2023 B engineering, B pharmacy, agriculture इस वाले टैब पे जाना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे लॉगिन लिंक्स में, इंपॉर्टेंट लिंक्स में आपको और एक लिंक मिलेगी, that is raise a grievance for PCM, ठीक है। तो यहाँ पे आप आपका अगर PCM का ग्रीवेंस करना होगा, आपको चेक करनी होगी Answer key, तो PCM का कीजिए, या फिर अगर PCB का करना होगा तो PCB का कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग एक PCM का करके देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे रोल नंबर पूछा जाएगा, ठीक है, और रोल नंबर डालिए। उसके बाद आपको नीचे में जो है वो डेट ऑफ बर्थ डालनी है, ठीक है। तो हम लोग एक लॉगिन करके देखते हैं, जहाँ पे मैं आपको पूरा समझा दूंगा कि किस तरीके से आपको क्वेश्चन का जो क्वेश्चन को चेक करना है, कहीं अगर ऑब्जेक्शन राइज करने हैं तो कैसे ऑब्जेक्शन जो है वो क्वेश्चन के अगेंस्ट आप राइज कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से जब जैसे ही आपने लॉगिन आईडी डाल दी, इस तरीके से आपका पेज ओपन हो जाएगा, जिसके अंदर ऊपर में लेकर आएगा राइज ऑब्जेक्शन। आपको ऑब्जेक्शन राइज करना है, ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्शन की समरी आ जाएगी। आपने अगर बहुत सारे ऑब्जेक्शन लिए तो उसका एक समरी यहाँ पे मिलेगा और आ, हर ऑब्जेक्शन के लिए आपको कुछ पेमेंट भी करनी है। तो बिफोर स्टार्टिंग यहाँ पे है ना कुछ इंस्ट्रक्शन लिखे हुए हैं गाइस, तो ये इंस्ट्रक्शन पढ़ने काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो पहले ये इंस्ट्रक्शन समझ लेते हैं, बाद में आगे बढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे जो पहला इंस्ट्रक्शन है क्या लिखा है, all the question along with their options and correct answer will be display sequentially. यहाँ पे हर क्वेश्चन का क्वेश्चन दिया हुआ है, उसके ऑप्शन दिए हुए हैं और साथ में करेक्ट ऑप्शन भी क्या है वो भी यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। दूसरा, choose the all the type of objection from the drop down against the respective question. अगर आपको किसी भी क्वेश्चन के अंदर अगर ऑब्जेक्शन है कि नहीं ये क्वेश्चन मेरा सही है, लेकिन आपका जो करेक्ट आंसर है वो गलत बता रहा है, तो आपको अगर उसके अगेंस्ट अगर आपको ऑब्जेक्शन उठाना है तो बिल्कुल उसके साइड में ही एक टैब दिया होगा, वहाँ से आप जो है वो ऑब्जेक्शन राइज कर सकते हो, ठीक है। लेकिन आपको जब भी आप कोई क्वेश्चन के अगेंस्ट अगर ऑब्जेक्शन राइज करते हो तो आपको जस्टिफिकेशन देना पड़ता है या एडिशनल इंफॉर्मेशन आपको आ, उस ऑब्जेक्शन के ऊपर देनी पड़ेगी। तो उसके लिए भी वहाँ पे एक टैब होगा जिसके अंदर हम लोग पूरी इंफॉर्मेशन जो है वो कैसे फिलअप करनी है हम लोग आगे में देखने वाले हैं, ठीक है। चौथा पॉइंट में ये लिखा हुआ है कि आपको अगर उस ऑब्जेक्शन जो आपने लिया है उसका अगर justification in the form of file देना है, जैसे अगर मान के चलो एखादा एखादा आपने फाइल फाइल के अंदर एखादे बुक्स के अंदर आ, वो ऑब्जेक्शन का जो जस्टिफिकेशन है वो दिया है, तो आप चाहो तो उसका पीडीएफ बना के वो फाइल को यहाँ पे जो है वो अपलोड भी कर सकते हो, ठीक है। पूरे ऑब्जेक्शन अगर आपने जैसे भी राइज कर दिए तो आपको क्या करना है, हर ऑब्जेक्शन के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है हर ऑब्जेक्शन के लिए आपको थाउजेंड रुपीज देने हैं, ठीक है। हर ऑब्जेक्शन के ऊपर थाउजेंड रुपीज, तो काफ़ी महँगी चीज़ है, तो आपके ज़्यादा ऑब्जेक्शन आने भी वाले नहीं है, क्योंकि हो सकते हैं दो तीन ही क्वेश्चन ऐसे हो सकते हैं जहाँ पे आपको ऑब्जेक्शन हो सकता है, बाकी तो आपको पता है कि आपने क्या सॉल्व किया है और क्या होना चाहिए था, ठीक है। तो जब भी आप ऑब्जेक्शन राइज करोगे तो आपको थोड़ा केयरफुली करना है, क्योंकि हर ऑब्जेक्शन के पीछे आपको थाउजेंड रुपीज़ भी देने पड़ेंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। सारे ऑब्जेक्शन आप देखने के बाद आपको कंफर्म कर देना है, फाइनल पेमेंट कर देना है। उसके बाद आ, क्या होगा, इवैल्यूएशन आपका जो ऑब्जेक्शन है वो एक्सेप्टेड होगा पेमेंट करने के बाद, और वो इवैल्यूएशन स्टेट पे चला जाएगा। और इवैल्यूएशन होने के बाद अगर आपका ऑब्जेक्शन सही है तो आपको मार्क्स मिलेंगे, अगर आपका ऑब्जेक्शन सही नहीं है तो आपको मार्क्स मिलने वाले नहीं है। तो आपको यहाँ पे एक ही चीज़ का केयर करना है कि आप जो भी ऑब्जेक्शन ले रहे हो वो सही होना चाहिए, ठीक है, तभी आपका जो मार्क्स है वो आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रोसीड करते हैं। तो देखिए ये ये एक कैंडिडेट का पूरा जो पेपर है वो आ चुका है, जिसके अंदर आप लोगों को क्या करना है कि किस तरीके से कौन सा क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। जैसे यहाँ पे पहला क्वेश्चन अगर आप देखोगे तो फिजिक्स का क्वेश्चन है, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन को पढ़ना है, ऑप्शन को भी पढ़ना है, आपने क्या करेक्ट ऑप्शन दिया है, देखो आपने क्या करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है, करेक्ट ऑप्शन क्या है इस क्वेश्चन का वो दिया हुआ है, और आपने क्या लिखा, कैंडिडेट रिस्पॉन्स। कैंडिडेट रिस्पॉन्स मतलब आपने क्या लिखा था, आपने क्या टिक किया था। तो जैसे कि यहाँ देखो correct option decrease the surface tension of water है, ठीक है। तो और कैंडिडेट रिस्पॉन्स भी decrease the surface tension of water है, मतलब आपका करेक्ट ऑप्शन भी वही था और आपने जो रिस्पॉन्स दिया वो भी सही है, तो ये क्वेश्चन बिल्कुल सही है, ठीक है। लेकिन अगर मैं सेकंड क्वेश्चन पे चलता हूँ, सेकंड क्वेश्चन कुछ लॉजिक गेट का क्वेश्चन दिख रहा है आपको, अगेन फिजिक्स का क्वेश्चन है। यहाँ पे अलग अलग गेट दिए हुए एबीसीडी ऑप्शन में, करेक्ट ऑप्शन नॉर गेट है, लेकिन कैंडिडेट ने क्या लिखा है, नैंड गेट लिखा हुआ है। तो ये क्वेश्चन में आपको अगर ऑब्जेक्शन होगा तो आप जाके ऑब्जेक्शन पे क्लिक करो, देखो यहाँ पे एक टैब दिख रही है जहाँ पे आप ऑब्जेक्शन में जा सकते हो, ठीक है।
ये ऑब्जेक्शन की टैब ओपन नहीं हो रही। चलो इस वाले क्वेश्चन पे देखते हैं, ये वाले क्वेश्चन पे भी नहीं हो रही है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया हुआ है, जिसके क्वेश्चन के अंदर एक लॉजिक गेट दिया हुआ है, ठीक है। और लॉजिक गेट के ए बी सी डी में ऑप्शन दिए हुए हैं AND gate, OR gate, NAND gate, NOR gate, ठीक है। लेकिन करेक्ट ऑप्शन क्या है, नॉर गेट है, लेकिन कैंडिडेट ने रिस्पॉन्स क्या दिया हुआ है, नैंड गेट। और अगर यहाँ पे इस क्वेश्चन के अंदर अगर आपको ऑब्जेक्शन लेना है तो किस तरीके से आप ऑब्जेक्शन ले सकते हो, तो राइज, ये देखो बिल्कुल इसी क्वेश्चन के साइड में यहाँ पे एक टैब है, राइज और व्यू ऑब्जेक्शन, तो यहाँ पे क्लिक करिए, देखो इस तरीके का टैब जो है वो ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले सिलेक्ट द ऑब्जेक्शन टाइप, आपको किस तरीके का ऑब्जेक्शन है उसको सिलेक्ट करना है। तो उसमें देखो इनकरेक्ट क्वेश्चन, आपको लग रहा है कि ये क्वेश्चन इनकरेक्ट है, या क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस है, या फिर ऑल ऑप्शन इनकरेक्ट है, या मल्टीपल आंसर हो सकते हैं, ठीक है, या इनकरेक्ट की दिया है आपने, जो क्वेश्चन का आंसर भी दिया है, ठीक है ना, MHTCET cell ने, वो भी अगर इनकरेक्ट है तो उसको भी आप ऑब्जेक्शन के तौर पे ले सकते हो, ठीक है। तो इसमें से कुछ भी आप क्लिक करिए, कुछ भी मतलब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कीजिए, ठीक है, क्या लग रहा है आपको उस तरीके से कीजिए। चलो मैं एक ऑप्शन क्लिक कर लेता हूँ, इनकरेक्ट क्वेश्चन है। आप अब इनकरेक्ट क्वेश्चन अगर करता हूँ तो मैं ये क्वेश्चन क्यों इनकरेक्ट है, इसका जस्टिफिकेशन आपको इस बॉक्स के अंदर लिखना है, ठीक है। या जस्टिफिकेशन लिखने के बाद आपको अगर लग रहा है कि कोई फाइल है तो वो फाइल भी आप यहाँ से क्या कर सकते हो, उस फाइल को अटैच कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से वो टैब ओपन हो जाएगा, फाइल को अटैच कर लीजिए, अपलोड का ऑप्शन आ जाएगा, अपलोड कर दीजिए। अब ये जो आपने रेफरेंस लिया है वो कहाँ से लिया है, इसके बारे में आपको बताना है। जैसे ये बुक से लिया या ऑथेंटिक ऑफिशियल वेबसाइट से लिया, ठीक है। जैसे मैंने बुक से अगर लिखता हूँ तो मुझे बुक्स का वेबसाइट बताना पड़ेगा, को, बुक्स कौन सा है, या अगर मैं यहाँ पे वेबसाइट लेता हूँ तो मुझे वेबसाइट की लिंक यहाँ डालनी पड़ेगी, ठीक है। जैसे मैंने बुक लिया तो बुक के ऑथर का नाम भी आपको यहाँ लिखते पता होना चाहिए कि कौन से ऑथर ने ये बुक लिया है, कौन सी एडिशन है, ठीक है, कौन से पेज नंबर पे ये लिखा हुआ है, ये कि ये क्वेश्चन जो है वो इनकरेक्ट है और आपके हिसाब से वो करेक्ट है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे सेव करनी पड़ेगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप कोई भी क्वेश्चन पे जो है वो आपका ऑब्जेक्शन राइज कर सकते हो। लेकिन मेरा सजेशन ये है कि सबसे पहले क्वेश्चन को देखिए, सही में उसका क्वेश्चन का आंसर गलत है क्या, ये चेक कीजिए, बाद में ही राइज करिए ऑब्जेक्शन, क्योंकि हर ऑब्जेक्शन के पीछे आपको थाउजेंड रुपीज़ भी देने, ठीक है, और आपका ऑब्जेक्शन अगर सही नहीं होगा तो आपके थाउजेंड रुपीज़ भी जाएंगे, ठीक है। तो सारे क्वेश्चन के जो आंसर्स है, उसके करेक्ट ऑप्शंस है, वो सारे दिए हुए हैं। और ये शुरू में पूरा फिजिक्स आपको यहाँ दिख रहा है, फिजिक्स फिजिक्स फिजिक्स, और जिस तरीके से आपने सॉल्व किया होगा उस तरीके से भी यहाँ पे आ सकता है, ठीक है। नीचे में कहीं आपको मैथमेटिक्स भी दिखेगा होगा कहीं, ये देखो केमिस्ट्री के क्वेश्चन है। उसके बाद केमिस्ट्री के क्वेश्चन होने के बाद कहीं ना कहीं आपने मैथमेटिक्स के क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे, तो मैथमेटिक्स के भी क्वेश्चन जो है वो यहाँ पे होने वाले हैं, ठीक है। जितने भी आपने क्वेश्चन सॉल्व किए, ठीक है, वो सारे क्वेश्चन के आंसर्स, करेक्ट ऑप्शंस आपने क्या सॉल्व किए वो सब कुछ यहाँ दिया हुआ है। और लास्ट में आपने कितना यहाँ पे अगर आपने यहाँ क्लिक किया तो आपको कितना आपने Objection rise किए वो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पहला Objection आएगा, फिर कौन सा सेक्शन है, क्वेश्चन क्या है, उसका डिटेल, Objection का डिटेल क्या है, उसका स्टेटस क्या आया, ठीक है। ये जैसे ही आपने पेमेंट कर दिया उसके बाद ये इवोल्यूशन के स्टेज पे चला जाएगा और कुछ दिनों बाद इसका स्टेटस भी आपको आ जाएगा कि आपने सही में Objection सही तरीके से राइज किया है था या नहीं, और उसका अगर सही है तो उसके ऊपर क्या एक्शन हुई, क्या आपके मार्क बढ़े नहीं बढ़े, इसके ऊपर भी आपको एक्शन भी पता चल जाएगी, ठीक है गाइस। तो इस तरीके से आप जो है वो हर क्वेश्चन के ऊपर जो है वो क्वेश्चन क्वेश्चन के ऊपर Objection जो है वो राइज कर सकते हैं। मेरा पर्सनली आपसे यही सजेशन रहेगा कि हर क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए, देखिए कि सही में Objection लेने लायक है नहीं है, ठीक है। और इस तरीके से आपका जो है वो आप पूरी Answer key जो है वो चेक कर सकते हो, ठीक है। इसका जो फाइनल रिजल्ट है, क्योंकि कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि हम मेरे करेक्ट आंसर कितने आए उस हिसाब से मैं मेरे मार्क जोड़ लेता हूँ, ठीक है। तो ऐसा मत कीजिए, फाइनल रिजल्ट के लिए वेट कीजिए, ठीक है ना। आप यहाँ से डिसाइड नहीं कर पाओगे, इस क्वेश्चन के ऊपर से एग्जैक्टली आप डिसाइड नहीं कर पाओगे कि आपके परसेंटाइल कितने आने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि परसेंटाइल के हिसाब से आता है। तो पूरा रिजल्ट बारह तारीख को आएगा अगले महीने के, ठीक है। तो तब तक वेट कीजिए। तो फिलहाल आप Answer key जो है वो चेक कर सकते हो और अगर आपका Objection है तो वो राइज कर सकते हो, ठीक है। मिलते गाइज नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए thank you, thank you very much.